ममी ओ ममी मुचा इपन दिला दो ना चा बिता चा ले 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 तो भाइलो केसे हो लोग तो आइफन कर लेते हैं और चार्जिंग उसको चार्जिंग करके करने के टाइम पर 5 गलतिय कर देते हैं अगर आपका आइफन बहुत है गरंबो के और काके अंदर रखा हो उसको पर दूप की रहा हो तो उसको चार्ज बात करा करें क्यूंकि अगर आप गरंबो आइफन को चार्ज पटने हो तो वह फटता है अगर आप उसको 35 degrees से ज्यादा आपका करम होगा और उसको अप्त्राज करेंगे तो आपका बेट्री खराप हो सुपता है और फोर्ट फट भी सकता है आते है थाग नंबर में अगर उनका चार्जर का केबल वह जाता है तो वह सस्ते वाला 50 सुप्रे वाला केबल लागा कर चार्ज करते हैं और वह बात करता है क्यूंकि यह आपका आइफन को स्लोर चार्जिंग कर देगा और आपको वेट्री को टैनिस कर सकता है आइफन दर लिए हो कुछ तो सराम करो याँ मेलो और ने तो आइफन आपका खरब सब्स हो सकता है कुछ में तो कट्टी फटी ताग यूज करते हैं जैसे कि USB का अपको पड़ गया हो उसो यूज करते हैं पर यह मात यूज करना क्यूंकि इससे आपका बेट्री और मोबैल दोनों फर सकते हैं और दोनों का मतलब को डिश्टन हो सकते हैं और इस फटी भी ताइर से अगर आप चार्जिंग करेंगे तो आपका फून सर्शांप्रीज हो सकता है क्यूंकि अगर यह वायर फटी होई है तो उसमें सॉक आ सकता है आपका बेट्रीज होगे तो आइफोन को वायर चार्ज मत करना और इसको दिखाना नहीं के मेरा आइफोन को वायर चार्ज हो रहा है कि दिखे मेरा आइफोन को वायर चार्ज हो रहा है इसे मत करना क्यूंकि वायर चार्ज बहुत स्लोव होता है लोग यह हैं और आप यूस्बी चार्जिक चार्ज के कमपरेंट पर आपको स्लो चार्ज करना है तो अब आप पांचर शास्ता फोन खरकत चार्ज देते हैं पर आपोन को कभी वहाया चार्ज में चार्ज मत करना बहुत सारे लोग है कि जहां भी जो चार्चर चार्चर गुशेट लेते हैं अधर्वा में अकासका आइपोन में यहां जाओ गुशेट दे यहां जाओ गुशेट दे पर इसे मत करना अगर आपका बेटरी 50% तक है 50% नीचे है तो आप उसका आइफॉन का चार्चर चार्च करना नहीं तो आगर 50% चार्च उपा 60, 70, 80, 90, 100 है तब भी मत करना क्योंकि यह आपका बेटरी को दमेज कर सकता है और इस वीडियो के लिए पास अतना है है अगर आपके वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करने सब्सक्राइब कामेंट कर देना चलते हैं विलेगे इस वीडियो में